दोस्तो नीम, नीम का इस्तेमाल और शदी बनाने के लिए किया जाता है लेकिन नीम के अनेक घरेलू उप्योग और भी होते हैं नीम एंटिबाउटिक, अंटिबाउटिक से सम्रिध है और ये तत्व बीमारियों को ठीक करने में प्रभावी है रोजाना नीम का सेवन संक्रमन, घाव और फंगल इंफेक्शन से भी बचाता है इसलिए रोजाना नीम के पत्ते खाई या पानी पिए नीम इतना गुनकारी है कि इसके पेल के नीचे बैठने से भी शुध हवा मिलती है अगर नीम के पत्तों को उबाल कर कम मात्रा में प्या जाए तो यह कई तरह की बीमारियों से बचाने के साथ ही इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाता है लेकिन बहुत करवा होने के कारण इसे पीना आसान नहीं है नीम का पानी कई बीमारियों को पास नहीं फटकने देता है जानते हैं नीम का पानी पीने के अद्बूत फायदे ज्यादा तर बीमारी आ इम्यून सिस्टम के कमजोर होने से होती है नीम इम्यून सिस्टम को बूस्ट कर शरीर को भीतर से मजबूत बनाता है अगर इसका नियमित इस्तेमाल किया जाए तो शरीर के हर अनकी कार्य प्रनाली सही रहती है और जल्दी किसी तरह का कोई संप्रमन नहीं होता चहरे पर निखार के लिए रोजाना नीम के पानी से चहरा धोए इसके अलावा नीम फेस पाग भी चहरे पर सबसे अच्छा माना जाता है नीम फेस पाग लगाने से चहरे की तवचा जवा रहती है नीम फेस पाग तयार करने के लिए नीम के पत्तों को अच्छी तरह से पीसले और उनमे थोड़ा सा शहद मिला ले फिर इस पैक को चहरे पर लगाएं नीम आंखों के लिए भी गुनकारी है इसके निमित सेवन से आँखों की रोश्नी बढ़ती है अगर आँखों से पानी आता हो या दर्द रहता हो तो नीम के पानी का सेवन करने से रहत मिलती है दातों और मसूरों के लिए लाबदायक पहले लोग नीम के दातों का इस्तेमाल करते थे नीम के दातों से मूर धोने से दात और मसूरे हमेशा ठीक रहते थे आजकर दातों का प्रचलन नहीं के बराबर रह गया है लेकिन फिर भी अगर नीम का पानी रोज प्या जाए तो इससे दांत और मसूरों से संबंदित कोई बीमारी नहीं होती रोज जाना नीम के पानी के सेवन से पेट से संबंदित बीमारिया नहीं होती नीम का पानी पेट के कीरों को मार देता है और विशाक पदार्थों को बाहर निकाल देता है अगर रोज सुबह खाली पेट नीम का पाना प्या जाए तो गैस, बदहजमे और दूसरे रोग महीं होते